हेलो, लास्ट वीडियो में हमने क्या देखा था, एक बार फिर से हम चलेंगे हमारे W3Schools पे और हम कर रहे हैं SQL. SQL में SQL Server Functions. अभी हम देख रहे हैं SQL Server String Functions और इसी लाइन में कवर करते करते हम पहुंच चुके हैं ट्रिम फंक्शन के ऊपर। आज इस वीडियो में हमें देखना है UNICODE Function क्या होता है, SQL Server UNICODE Function. इसको देखते हैं अच्छे से डिटेल में, डेफिनेशन देखते हैं सबसे पहले। The Unicode function returns an integer value, the Unicode value for a first character of the input expression. क्या नाम है UNICODE Function का? यूनिक कोड हमें चाहिए, कोई भी एक्सप्रेशन, कोई भी हम कैरेक्टर यहाँ इंसर्ट करेंगे, ये फंक्शन क्या करेगा, UNICODE, जो हमारा हम कैरेक्टर इनकोडिंग जो भी हम पढ़ते हैं ना, मतलब हर स्पेसिफिक कैरेक्टर का कीबोर्ड में एज ए एक कोड होता है, तो वही ये कोड मांग रहा है। आप एक्सप्रेशन दो, आप कैरेक्टर दो, मैं आपको क्या बताऊंगा, यूनिक कोड बताऊंगा उसका। ठीक है, सिंटेक्स देखते हैं। UNICODE हम क्या करेंगे, टाइप करेंगे, पैरेंथेसिस स्टार्ट करेंगे और जिस एक्सप्रेशन का, जिस कैरेक्टर का हमें UNICODE चेक करना है या हमें चाहिए वो हम यहाँ पास करेंगे और यहाँ पे हम पैरेंथेसिस लगा के ये क्या है, UNICODE Function का, UNICODE Function का सिंटेक्स है। ठीक है, पैरामीटर्स वैल्यू देखो, पैरामीटर्स वैल्यू क्या कहता है, हमें यहाँ पे क्या पास करना है, कैरेक्टर एक्सप्रेशन, कोई कैरेक्टर स्ट्रिंग, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, ये कैरेक्टर एनकेयर या वेयर केयर एक्सप्रेशन हो सकता है। ठीक है, उसके कैरेक्टर बताएगा। जो भी ये UNICODE होता है ना, बेसिकली जो रिटर्न करेगा वो एक डेसिमल वैल्यू होती है पर्टिकुलर कैरेक्टर की, पर्टिकुलर कोड की। ठीक है, पर्टिकुलर जो भी हम कैरेक्टर हम पास करेंगे उसकी एक यूनिक कोड हमें मिलेगा, जो कि डेसिमल वैल्यू होती है। अगर आपने आस्काई फंक्शन भी देखा है तो उसमें भी ये चीज़ें आपने देखी होंगी। तो UNICODE कैरेक्टर सेट होता है हमारे पास, उसका हर कैरेक्टर का एक कोड होता है। अब देखो इसका एग्जांपल रन करके देखते हैं। देखो इन्होंने पूरा कैरेक्टर लिख दिया है, पूरा स्ट्रिंग लिख दिया है, तो इसमें से ये क्या करेगा, जो स्टार्टिंग का जो कैरेक्टर है ना उसका UNICODE कैरेक्टर बता देगा। रिटर्न कर दीजिए integer value, Unicode value for the first character of the input expression, और जो भी पहला जो इनपुट हमने किया है तो ए के हिसाब से UNICODE बता देगा। ठीक है, तो ए का कितना था, 65 के था। ठीक है, तो हाँ ये कितना आ गया, 65 कोड आ गया। अभी देखो, और उसके बाद ये UNICODE, वो एक और एग्जांपल देखते हैं। सबका UNICODE बताना है फर्स्ट कैरेक्टर के हिसाब से, और ये कहाँ से बता रहा है, कहाँ से कोशिश कर रहा है, कस्टमर टेबल से, इनके कस्टमर टेबल से। ये कस्टमर टेबल है, ठीक है, ये कस्टमर टेबल है, लगा है किसके ऊपर है, कस्टमर नेम के ऊपर। जो भी हमारा नेम है उसका, उसको पहला जो पहला पहला <clears throat> letter, पहला पहला कैरेक्टर वो क्या करेगा, देखेगा और उसका कोड बता देगा, ठीक है। तो देखते हैं ए के हिसाब से पैंसठ पैंसठ पैंसठ, आगे फिर छियासठ हो गया होगा, बी सी आ गया होगा। हाँ ये देख लो ना, कस्टमर नेम साथ में भी प्रिंट करवा रहे हैं हम लोग, क्योंकि कॉमा लगा के हम एट्रीब्यूट प्रिंट करवा लिया है दूसरा भी। तो ये ए के हिसाब से सिक्सटी फाइव पहला पहला देख रहा है ये चीज़, ठीक है। तो यही क्या है, UNICODE. और बेसिकली मैं एक एक्सटर्नल सोर्स पे चलते मैं आपको दिखाई देता हूँ कि मैं कहाँ से ये वैल्यू मिल रही है, ठीक है, अगर किसी को ये चीज़ नहीं पता है तो। हाँ स्काई वीक की चलते हैं हम, ठीक है। और हम्म, चलो हम्म, इसी में टेबल मिल जाएगी और ये टेबल दिखा देता हूँ मैं आपको, क्योंकि हर उसमें जो भी कैरेक्टर होता है ना हमारे पास, जैसे ए की बात कर रहा हूँ तो ए की वैल्यू हमें ये मिल रही है सिक्सटी फाइव, तो यही है सारे। तो ये स्पेसिफिक हो गया सबके लिए है। अभी हम ये यूज कर रहे हैं, UNICODE है सबका, ए का फिक्स कर दिया है सिक्सटी फाइव, बी का सिक्सटी सिक्स है, सी यहाँ पे देखो और भी बहुत सारे हैं, स्पेस का थर्टी टू। तो हमें जो मिल रहा है वो UNICODE मिल रहा है जो कि डेसिमल वैल्यू है, ठीक है। तो ये हर जितने भी कीबोर्ड में आपको कैरेक्टर्स देखेंगे सबका फिक्स कर रखा है, ठीक है। ये देख लो ए बी सी, जो जिसको भी हेल्प चाहिए वो यहाँ से आप ये चीज़ें देख सकते हो, हर चीज़ का UNICODE है, ठीक है। तो यही हमें ये फंक्शन रिटर्न कर रहा है। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, जितना हो सकता है शेयर कर दीजिए। Thank you, जय हिंद, जय भारत।